तो हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। जैसा कि आप लोग पहली वीडियो में देखे होंगे कि मैं बेली से आपको मलाका कछार तक दिखाया था, और वही दूसरे पार्ट में मैं आपको मलाका चौराहे से नहीं बल्कि उसके और पहले से यहाँ से, जहाँ पे ये पुलिया टाइप का बनाया गया है, वहाँ से वीडियो बना करके दिखा रहा हूँ आप लोग को। जो भी पूरा पुल का निर्माण हो रहा है उसको दिखाऊंगा। तो ये वीडियो का सेकंड पार्ट है, चलिए दिखाते हैं आप लोग को सेकंड पार्ट।
तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, ganga expressway का काम तेज़ी से चल रहा है। इसे दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक पूरा कर लिया जाएगा। उत्तर प्रदेश ganga expressway में विकास प्राधिकरण द्वारा इसको काम तेज़ी से करने को कहा गया है। और साथ ही साथ में बता दें आपको, ganga expressway पर मेन कैरिएज का निर्माण चल रहा है, जो कि अभी साइड साइड में जो आप लोग देखेंगे उसमें काम चल रहा है, जो डिवाइडर वगैरह का होता है। और आप लोग को बता दें ganga expressway से जुड़ी कुछ और ख़ास बातें। यह एक्सप्रेसवे मेरठ से प्रयागराज के बीच पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर का होगा। इस एक्सप्रेसवे पे बारह जिलों से होकर के गुजरेगा। यह एक्सप्रेसवे शाह शाहजहाँपुर से साढ़े तीन किलोमीटर लंबी हवाई पट्टी भी शुरू हो जाएगी। इस एक्सप्रेसवे पर गंगा और रामगंगा नदियों पर दो बड़े पुल भी बनेंगे, जो कि ये प्रयागराज में एक बन के तैयार हो रहा है, जिसका मैं आप लोग को वीडियो दिखा रहा हूँ।
वाइट की जरूरत नहीं है।
और दोस्तों इस पुल का नंदी ने नंदी जी ने अभी कुछ ही दिन कुछ ही महीनों पहले इसका जायज़ा लिया था और इसके काम में काफ़ी तेज़ी से बढ़ोतरी के लिए कहा गया है, ताकि मेले से पहले ये पुल शुरुआत
देखो का
भाई सिकिया को निकाला तुम।
कर दिया जाए। तो चलिए देखते हैं आगे कहाँ क्या निर्माण चल रहा है। फिलहाल सामने यहाँ पे जो भी है देख सकते हैं, ऊपर में ये डिवाइडर वाला जो होता है उसको बनाया जा रहा है
वाइट बनाने के रहने देखो, वाइट बनाओ यार, वाइट सही तो है। हाँ ठीक है, हाँ ठीक है ठीक है।
और इसके ऊपर लाइट वगैरह पूरी अच्छी लगाई जाएगी एकदम, और पानी वगैरह सब निकलने का सुविधा बनाया गया है। फिलहाल तो अभी हम लोग ऊपर जा नहीं सकते हैं, हम लोग नीचे से वही बार बार आप लोग को दिखा दे रहे हैं।
रह दे।
इसलिए बार बार मैं ये वीडियो बनाता रहता हूँ कि पुल का कितना निर्माण हुआ। हर एक वीडियो में अलग ही अलग कुछ ना कुछ निर्माण चलता रहता है, तो इस हर वीडियो में कुछ ना कुछ आपको देखने को मिलेगा।
साहब गॉड साहब बारिश हुई है ना?
जैसे इस वीडियो में अभी आप देखे होंगे डिवाइडर बन रहा है साइड साइड में, बाकी कुछ कुछ जगह पिलर बचा हुआ है।
कई राज्यों से एक सूत्र पर पिरोने वाला इसका लाभ एन सी आर, हरियाणा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ समेत कई अन्य राज्य लोगों को भी मिलने वाला है। इसके निर्माण के लिए विकासकर्ताओं का चयन कर लिया गया है।
राज्य सरकार छत्तीस हज़ार दो सौ तीस करोड़ रुपए की लागत से ganga expressway परियोजना की स्वीकृति पिछले साल छब्बीस नवंबर को दी थी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ प्रयागराज में कैबिनेट की बैठक के जरिए परियोजना की मंजूरी दिया दिलाकर इसका ऐलान किया था। फिलहाल हम लोग चलते हैं आगे और ये पिलर आप देख सकते हैं, पिलर पे जो भी काम चल रहा है अभी एट the मतलब कहने का मतलब पिलर पे गार्डन वगैरह रखा गया है। बाकी साइड साइड में जो भी इसका डिवाइडर वगैरह का काम है देख सकते हैं। पिलर के बीच में जो खाली है यहाँ पे अभी बनाया जाएगा और आने वाले समय पे इस एक्सप्रेसवे को एट लेन तक कर सकते हैं।
टोटो के निकाल ले हल हल टोटो के निकाल ले।
तो देखिए प्रयागराज का सबसे शानदार ब्रिज कैसा दिखने वाला है। दूसरा केबल ब्रिज है जो कि काफ़ी मशहूर होने वाला है।
मछली मिला थी ना, अच्छा ना मालूम
ये पहला आपका नैनी ब्रिज है, दूसरा आपका ये। और इस पुल की खास बात ये है कि ये भी केबल ब्रिज है और साथ में इसकी खूबसूरती बहुत ही आकर्षित करने वाली है लोगों को, क्योंकि इस पे काफ़ी पैसा खर्च किया जा रहा है। तो आप लोग देखिएगा ज़रूर, इस पुल की प्रयागराज में काफ़ी डिमांड होने वाली है आने वाले समय में। इसमें जो केबल ब्रिज बनाया जा रहा है वो आपको लगेगा कि मुंबई वाला है सीन है। जब बाढ़ वगैरह आएगा तो बिल्कुल एकदम वैसा ही लगेगा। अभी तो मैं अपने मुंह से बता नहीं पा रहा हूँ, लेकिन आने वाले समय में आप लोग अपने आँख से जब खुद देखेंगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि क्या चीज़ बनाया है गवर्नमेंट ने। ये देखिए सामने से इतना हैवी हैवी पिलर है।
बस साला इसमें जा पाएंगे नहीं गाड़ी स्लिप कर। तो हम लोग फिलहाल अभी जहाँ से पुल स्टार्ट होता है वहाँ पर आ चुके हैं और आप लोग को दिखाते हैं किस तरह से ये पुल होने वाला है। ये देखिए नीचे का कुछ अलग सीन है, ऊपर का ऐसा सीन है। फिलहाल अभी ये सिक्स लेन बन रहा है, तो देख सकते हैं आप।
इस टाइप का बनाया जा रहा है। बाकी गार्ड लोग मना कर रहे हैं तो।